नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत करते हैं kamaalkipathsala की एक और नई वीडियो के अंदर। आज की वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं sainik school के ऊपर जो क्वेश्चन थे उनके अंदर यह है भाग नंबर चार और आज की वीडियो के हम क्वेश्चन नंबर इकतीस से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए वीडियो को जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर लेते हैं। तो कितना अच्छा और कितना प्यारा सा क्वेश्चन दिया गया है, इसको एक स्टेप में भी हल कर सकते हैं और काफ़ी समय लगा के भी हल कर सकते हैं। वो आपके ऊपर है कि आप कौन से तरीके का इस्तेमाल करते हो इसके अंदर। तो सबसे पहले देखिए, हमें तीन संख्याएं दी गई है और महत्तम समापवर्त्य है, यानी कि इसके अंदर क्या करना है कि हमें दो सौ सोलह, दो सौ अट्ठासी और सात सौ बीस, ये तीन संख्याएं हैं, इनका हमें निकालना है एच सी एफ। तो पहला तरीका है हम इसको गुणनखंड करके, जैसे कि हम जो कि ज़्यादातर करते हैं कि इस रूप में करें और इनका उभयनिष्ठ लेके और इसको हल कर दें। यानी कि पहला तरीका तो ये है कि हम इन की एच सी एफ अलग अलग निकालें, इन तीनों का गुणनखंड करें और इन गुणनखंडों का उभयनिष्ठ निकाल लें। दूसरा तरीका है भाग विधि, जिसके रूप में हम काम करने वाले हैं आज की जो इस वीडियो के अंदर, यानी कि इस क्वेश्चन को मैं भाग विधि से सरल करने वाला हूँ, क्यों करूँगा वो भी आपको समझ में आ जाएगा। तो भाग विधि में ये कहते हैं कि सबसे पहले दो छोटी संख्याओं का चयन कीजिए, यानी कि यहाँ पे दो सौ सोलह और दो सौ अट्ठासी जो छोटी संख्या है सात सौ बीस से, तो इसका मतलब है कि दो छोटी संख्याओं का हमने चयन कर लिया और दो सौ अट्ठासी है ये, और दो सौ सोलह का इसमें हमने दे दिया भाग। तो सबसे पहले जब इसके अंदर भाग दिया तो ये गया दो सौ सोलह एक पे, शेषफल कितना बच गया, यहाँ से दो बचा और यहाँ से बचा सात, यानी कि बेहतर शेषफल बच गया। अब अगर आपके पास शेषफल बच जाए तो इस स्थिति में क्या करिएगा कि यहाँ पे जो संख्या है ना उसको उठा के इसका भाग दे देंगे, यानी कि दो सौ सोलह, इस प्रकार से कर लेंगे। और जब तक इस प्रक्रिया को दोहराएंगे जब तक यहाँ पे पूरा पूरा भाग न जाए, ठीक है। अब ये आ चुका है यहाँ पे बेहतर। तो अब हम क्या करें, ऐसी संख्या से गुणा जिससे कि यहाँ पे दो सौ सोलह आए, ठीक है, यानी कि तीन से गुणा करेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास लास्ट में दो है, तीन को मल्टीप्लाई करके देखा तो ये आ गया दो सौ सोलह तीन का, ठीक है, यानी कि पूरा पूरा भाग जा रहा है। अगर पूरा पूरा भाग नहीं जाता और यहाँ पे कुछ शेषफल रह जाता तो उसको हम बेहतर से भाग दे देते। तो अब हमारे पास बेहतर एक ऐसी संख्या है जिसका दो सौ अट्ठासी के अंदर भी भाग जाएगा और दो सौ सोलह के अंदर भी भाग जाएगा। ये एक उभयनिष्ठ संख्या बन चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे कि दो सौ बीस के अंदर बेहतर का भाग देके देखेंगे। जब हम इसके अंदर भी बेहतर का भाग दे के देखते हैं तो भी हमारे पास पूरा पूरा जाता है, कितने पे, एक पे बेहतर, ये बच गया जीरो, दस पे, यानी कि दस पे पूरा पूरा भाग जा रहा है हमारे पास बेहतर का। इसके अलावा जो बच गई है हमारे पास संख्या अट्ठासी, इसके अंदर भी अगर हम बेहतर का भाग दें यानी कि चार पे दें तो ये आता है दो सौ अट्ठासी, कम्प्लीटली भाग जाता है। यानी कि बेहतर एक ऐसी संख्या है जो उभयनिष्ठ संख्या है जिसका हमारे पास पूरा पूरा भाग जाता है। तो ये तो हो गई एक चीज़ जो कि हम भाग विधि है बिल्कुल आसानी के साथ कर सकते हैं एक चुटकी में हमारा, यानी कि कुछ ही सेकंडों के अंदर इसका आंसर हमने निकाल लिया। दूसरा था गुणनखंड की विधि, जो कि काफ़ी लंबी हो जाती, यानी कि पहले आप क्या करते, 216 के गुणनखंड करते, यानी कि 216 की दो पे गया, यहाँ पे बचा एक जीरो आठ बच गया, फिर आप दो पे करते कि हमारे पास चौपन बच गया, फिर आप दो पे करते, फिर कहते कि सत्ताईस बच गया, फिर आप तीन पे करते कि नौ बच गया, फिर आप तीन पे करते कि तीन बच गया, फिर आप तीन पे करते और एक बच गया। यहाँ से आप इसको लिखते कि दो इंटू दो इंटू दो इंटू तीन इंटू तीन इंटू तीन, ठीक है। फिर आप क्या करते, दो सौ अट्ठासी की इसी के प्रकार गुणनखंड करते, फिर आप सात सौ बीस के इसी प्रकार गुणनखंड करते, ठीक है। जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस प्रकार से आप इसका गुणनखंड करते, फिर आप इन गुणनखंडों में से उभयनिष्ठ निकालते और उभयनिष्ठ निकाल के फिर आप उनका गुणा करते, और इस स्टेप में इतना ज़्यादा समय लग जाता। यानी कि भाग विधि जो है काफ़ी सरल विधि है, बस आपको कुछ स्टेप्स का बस ध्यान रखना है कि जिस शेषफल हमें अगर प्राप्त होता है तो वो उससे छोटी संख्या, यानी कि 216 है, यानी कि 216 है और बेहतर है, हम भाग फिर से दे देंगे। अगर यहाँ पे भी शेषफल बचता तो उस शेषफल से हम बेहतर के में भाग दे देते और फिर इस संख्या में देखे देखें, ठीक है। यानी कि एक ऐसी संख्या प्राप्त होगी जो तीनों के अंदर भाग जाएगा और वो ही हमारे पास इसका होगा एच सी एफ, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास इकतीसवां क्वेश्चन। तो बत्तीसवां क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसके अंदर तो आप अगर आपको जो है फॉर्मूला अगर याद है तो आप इसको आसानी से कर सकते हो, अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो आप इसको मल्टीप्लाई करोगे दोनों संख्याओं को, फिर आप इसका जो है वो आंसर निकालोगे। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला बन रहा है कि मान लीजिए 106 को मैं मान रहा हूँ ए, तो मतलब है कि A square minus B square का, यानी कि इसको मतलब होता है कि ए प्लस बी और ए माइनस बी। क्यों कहते हैं? क्योंकि देखिए अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ तो ए स्क्वायर हो गया, फिर यहाँ पे देखिए माइनस का हो गया ए बी, यहाँ पे प्लस का बी ए और माइनस का बी स्क्वायर। तो आप देखिए अगर ए स्क्वायर ये माइनस का और ये प्लस का आपस में कट गए, माइनस बी स्क्वायर ये ही बचता है। तो यानी कि A square minus B square का फॉर्मूला होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, जो कि है मल्टीप्लाई के अंदर। जब इस फॉर्मूले को यहाँ पे पुटअप करेंगे इसका मतलब है कि 106 प्लस चौरानवे और 106 माइनस नाइन्टी फोर इस प्रकार से हो गया, यानी कि 106 प्लस चौरानवे हो गया हमारे पास 200, और यहाँ से जब इसको हमने घटाया चार और छः बारह, यानी कि ये हो चुका है बारह। यहाँ से इसको क्या यानी कि 2400 उत्तर आ चुका है हमारे पास, और ये हो चुका है हमारे पास क्वेश्चन का हल। तो बिल्कुल आसानी के साथ हमने इसका जो है वो आंसर भी निकाल लिया A square minus B square के फॉर्मूले से। अगर आपको फॉर्मूला याद है तो तुरंत क्वेश्चन का आंसर आएगा, अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो आप क्या करोगे, सबसे पहले 106 से 106 को मल्टीप्लाई करोगे, फिर आपको चौरानवे से चौरानवे को मल्टीप्लाई करोगे, फिर उनमें से संख्या को घटाओगे और घटाने के बाद आपका जो उत्तर आएगा वो आएगा इस प्रकार से। यानी कि आप देख सकते हो कि चार अंकों की जो संख्याएं बनेगी, फिर आप जिनका जोड़ घटाओगे रहेगा इसमें भी काफ़ी समय लगेगा।
तो मैथ के सवालों में और कुछ नहीं होता, बस आपको एक बारीकी से देखना पड़ता है कि क्या पूछ रहा है। तो तैंतीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी भी संख्या में से 600 के 70% का दो तिहाई घटाने पर 320 प्राप्त होता है, तो वह संख्या कितनी है। तो यानी कि एक संबंध हमें दे रखा है मोटा सा बड़ा सा, तो क्या दे रखा है इसके अंदर, तो देखिए कि पहले हम क्या मान के चलेंगे कि माना हमारे पास संख्या क्या है, माना संख्या बराबर हो गया हमारे पास x है। हमने मान लिया कि जो संख्या के बारे में ये बात कर रहा है वो संख्या x है। तो ये क्या कह रहा है प्रश्न के अनुसार कि x यानी कि घटाने पर x में से हम घटाएंगे 600 के 70%, यानी कि 600 के 70% का दो तिहाई यानी कि दो बटा तीन भाग, और ये कह रहा है कि यहाँ से आपको प्राप्त होता है 320। ठीक है, अब इसको हल हम हल करेंगे, यानी कि x minus हो गया 600 के 70% का अर्थ हो गया कि सत्तर बटे सौ का दो तिहाई का मतलब हो गया कि दो बटे तीन बराबर हो गया 320। अब दो जीरो से दो जीरो यहाँ से गई, छः से ये कट गया दो पे, यानी कि देखिए क्या हुआ हमारे पास कि दो जीरो से दो जीरो ये गई, यहाँ से इसको काटा यह गया दो पे, तो यहाँ से x minus ये क्या चार पे और चार चौक अट्ठाईस हो गया, यानी कि x minus दो सौ अस्सी बराबर हो गया तीन सौ बीस की। ठीक है, बस हल कर लिया हमने। X बराबर क्या हो जाएगा तीन सौ बीस प्लस दो सौ अस्सी, यानी कि x का मान आ गया हमारे पास छः सौ, और ये हमारे पास हो चुका है इसका आंसर। बढ़िया आसानी के साथ उत्तर आ गया, कोई भी हमें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ी। जो हमें दे रखा था प्रश्न में वो डायरेक्टली हमने रखा और रखते ही हमारे पास क्वेश्चन का आंसर आ गया। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, लाभ हानि से संबंधित क्वेश्चन है। इसने पहले ही दे रखा है कि कितने प्रतिशत लाभ हुआ है, इसने लाभ पूछ लिया है। यानी कि एक सेल फोन विक्रेता है जिसने पंद्रह सौ पचास रुपये में जो फ़ोन खरीद कर उसको सोलह सौ पचास रुपये में बेच दिया, तो उसको लाभ कितना हुआ। यानी कि अगर जो हम बात करें कि उसने जो बेचा है, अगर विक्रय मूल्य विक्रय मूल्य जो है उसका मान लागत मूल्य से अधिक हो, लागत मूल्य तो लागत मूल्य से अधिक हो, इसका मतलब इसका अर्थ है उसको क्या होगा, लाभ होगा। ठीक है, यानी कि विक्रय मूल्य का अगर मान है जो लाभ लागत मूल्य है उससे अधिक है तो इसका मतलब है कि लाभ होगा। अगर किसी वस्तु को खरीद के उसको बेचने में अगर वह कम में बेच रहा है तो उसका मतलब है कि उसको हानि होगी। तो लाभ किस प्रकार से निकाल सकते हैं, तो लाभ के लिए हमारे पास होता है एक सूत्र जो कि आपको पता होगा कि लाभ बराबर होता है लाभ प्रतिशत प्रतिशत लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस लागत मूल्य, कहने का अर्थ है कि जितना उसको लाभ हुआ है वो बटे में हमारे पास होगी लागत, जो लागत मूल्य है, लागत मूल्य या हम कह सकते हैं इसको क्रय मूल्य, इंटू में हो जाएगा सौ प्रतिशत निकालने के लिए। ठीक है, तो अब देखिए विक्रय मूल्य यानी कि कितने उसने बेचा है, सोलह सौ पचास रुपये में उसने बेचा है। ये कह रहा है कि क्रय मूल्य यानी कि पंद्रह सौ पचास रुपये में उसको खरीदा था और लागत मूल्य थी उसकी पंद्रह सौ पचास रुपये, इंटू में है हमारे पास सौ। ठीक है, यानी कि ऊपर हो गया हमारे पास सौ, ओ सॉरी ये तो फिर से गड़बड़, पंद्रह सौ पचास रुपये, यानी कि ऊपर कितना हो गया, ये हो गया हमारे पास सौ इंटू सौ बटे पंद्रह सौ पचास। अब इसका जो आंसर है ना वो आपको इन चारों ऑप्शन के अंदर नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो लागत मूल्य है वो पंद्रह सौ रुपये के बजाय हमारे पास अगर लागत मूल्य होता पंद्रह सौ रुपये तो क्या होता, इसको और करके देख लेते हैं कि मान लीजिए लागत मूल्य पंद्रह सौ रुपये होता है, मिस प्रिंटिंग हो गई यहाँ पे पंद्रह सौ पचास है, अगर इससे भी निकालना चाहे तो मान जरूर आएगा, लेकिन इन सभी के ऑप्शन में वो विद्यमान नहीं है। ठीक है, अगर हम इसमें यहाँ पे रखें सोलह सौ पचास रुपये माइनस पंद्रह सौ बट्टे में हमारे पास है पंद्रह सौ इंटू में हमारे पास सौ। ठीक है, अब अगर इस स्टेप से करें ना तो आंसर मैच नहीं करेगा। आंसर अगर मैच करना है तो इससे करेंगे हम, तो पंद्रह सौ रुपये अगर रख के देखें तो क्या हो रहा है, यानी कि डेढ़ सौ इंटू सौ बटे पंद्रह सौ, यहाँ से हमारे पास आएगा दस प्रतिशत जो आएगा लाभ आएगा। ठीक है, यानी कि यहाँ पे अगर हम पंद्रह सौ रखते हैं तो हमारे पास जो आता है दस प्रतिशत लाभ। अगर हम पंद्रह सौ पचास ही रखते हैं ना तो इसका जो लाभ है वो दस प्रतिशत से भी कम आएगा, यानी कि जो ऑप्शन के अंदर हमारे पास मौजूद नहीं है। तो आप चाहे मिस प्रिंटिंग के कारण हमने जो है यहाँ पे पंद्रह सौ पचास लिख दिया, यहाँ पे जो क्वेश्चन आया था वो पंद्रह सौ ही आया था, यानी कि अगर सेल्समैन पंद्रह सौ रुपये में खरीदता है और सोलह सौ पचास में बेच देता है तो उसका लाभ बताइए। इसका भी हम आंसर निकाल सकते हैं, लेकिन जो आएगा वो दस प्रतिशत से कम आएगा, यानी कि ये ऑप्शन के अंदर नहीं मिलेगा, यानी कि इसका जो राइट आंसर है ना वो आपको देखिए पंद्रह सौ ही होना चाहिए। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पैंतीसवें क्वेश्चन को करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो ये कह रहा है कि गणित के प्रथम टेस्ट के लिए कुल पच्चीस अंकों में से एक विद्यार्थी ने अठारह अंक प्राप्त किए, जबकि दूसरे टेस्ट के इतने ही पूर्णांकों में से उसने बाईस अंक प्राप्त किए। तो जो हम बात करें हैं कि प्रतिशत के अंदर तो वृद्धि हुई है, क्योंकि पहली बार जब उसने टेस्ट दिया तो अठारह अंक आए, दूसरी बार अगर उसने टेस्ट दिया तो बाईस अंक आए, इसका मतलब है कि उसके प्रतिशत के अंदर वृद्धि हुई है। ये पूछ रहा है कितनी वृद्धि हुई है, तो हम निकालेंगे कि पहले टेस्ट में कितने प्रतिशत अंक प्राप्त किए थे, यानी कि प्रथम टेस्ट में कितने प्रतिशत प्राप्त अंक किए थे, यानी कि प्रथम टेस्ट के लिए अगर बात करें हम, पैंतीसवां क्वेश्चन है हमारे पास, प्रथम टेस्ट के लिए बात करें तो कुल अंक प्राप्त किए थे उसने अठारह, कितने में से, पच्चीस में से, उसको अंक हम गुणा करेंगे सौ से, तो ये हमारे पास आएगा इसका उत्तर। यानी कि इसको जब हमने किया गुणा सौ से तो सौ से गुणा करते ही हमारे पास आ गया बहत्तर प्रतिशत, यानी कि ये गया चार के ऊपर, यानी कि बहत्तर प्रतिशत। ठीक है, तो ये आ गया प्रथम टेस्ट के अंदर। अब दूसरे टेस्ट के अंदर भी उसने प्राप्त किए, यानी कि दूसरे टेस्ट के अंदर कितने प्राप्त किया उसने अंक, यानी कि बाईस, कितने में से, पच्चीस में से, और परसेंट के लिए सौ, यानी कि चार पे गया, यानी कि यहाँ से आ गया अट्ठासी प्रतिशत। इसका मतलब है कि उसने जो प्रथम टेस्ट में तो प्राप्त किए बहत्तर प्रतिशत, दूसरे में क्या अट्ठासी प्रतिशत है, यानी कि लाभ प्रतिशत अधिक कितने अंक किए, यानी कि अधिक, तो अधिक के लिए क्या करेंगे, अट्ठासी परसेंट, अट्ठासी प्रतिशत माइनस बहत्तर, यानी कि सोलह प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त किए, यानी कि यहाँ से आंसर आ चुका है सोलह प्रतिशत अंक जो है उसने अधिक प्राप्त किए हैं, यानी कि बढ़ोतरी की है सोलह प्रतिशत अंकों की। ये प्रतिशत के अंदर पूछ रहा है तो प्रतिशत के अंदर ही मैंने बता दिया कि अगर दिया अंकों के अंदर पूछ रहा था हम कहते हैं कि ये भाई चार अंक अधिक प्राप्त किए हैं, तो वो भी कर सकते थे हम, इसलिए चार प्रतिशत दे रखा है क्योंकि काफ़ी बच्चे जो है वो मिस्टेक कर देते हैं। अब देखिए छत्तीसवां नंबर जो क्वेश्चन है वो हमें क्या कह रहा है कि बीस परिणामों का औसत हमें दे रखा है अठारह, प्रत्येक परिणाम में से अगर तीन घटा दें तो नया औसत क्या आएगा। तो सीधी सी बात है, अगर समान रूप से जो औसत है वो कम हो रहा है तो हम औसत से ही तीन को घटा देंगे, यानी कि अगर हमारे पास जो पुराना औसत था वो था हमारे पास अट्ठारह, अगर उसमें से हम तीन को माइनस करते हैं तो हमारे पास आता है पंद्रह, और ये हमारे पास हो गया इसका उत्तर। ठीक है, ये तो बात हो गई जब ये समान रूप से घटाया जाए तो। अगर मान लीजिए हमारे पास क्वेश्चन ये होता है कि बीस परिणामों का औसत अठारह है तो प्रथम दस परिणामों में से तीन को घटाना है और अंतिम दस परिणामों में से ये इसको घटा के हमारे पास औसत कितना आएगा, तो ये हम किस प्रकार से ज्ञात करते हैं। तो देखिए, तो बीस परिणामों का औसत अठारह है तो कुल परिणाम कितने हैं, तो कुल परिणामों के लिए हम निकालेंगे कुल परिणाम, तो इसके लिए हम करेंगे बीस जो है कुल परिणाम थे उसका औसत आया था हमारे पास अठारह, यानी कि बीस इंटू अठारह। ठीक है, बीस इंटू अठारह करते ही हमारे पास मान आ गया तीन सौ साठ। ठीक है, अब यह क्या कह रहा है कि इन परिणामों में से तीन को घटाना है, और तीन को घटाने के लिए हमारे पास नया योग जो बनेगा वो कितना बनेगा, तो इसको क्या कर सकते हैं कि तीन को घटाने पर परिणाम क्या आएंगे हमारे पास, तीन को घटाने पर हमारे पास जो परिणाम आएंगे वो आएंगे बीस इंटू तीन, यानी कि तीन में से कम हो रहा है। इसका मतलब है कि नया औसत क्या आ जाएगा हमारे पास, नया औसत आएगा हमारे पास, नया औसत निकालेंगे तो नया योग बटे बीस, तो नया योग कितना आएगा, इसको कम कर देंगे। ये तो कह रहा है क्वेश्चन के अंदर कि तीन सौ साठ में से आप तीन को घटा दीजिए, यानी कि साठ को घटा के हम इसमें बीस का भाग दे देंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास पंद्रह। तो ये तो चीज़ थी कि हमने शुरुआत में कर लिया था। अगर ये तभी लागू होगा जब हमारे पास जो प्रत्येक में से तीन घटाएं, यानी कि प्रत्येक में से, प्रत्येक में से लगा रहा है, इसका मतलब है कि हम डायरेक्टली भी इसको घटा सकते हैं। तो ये तो करके दिखा दिया कि आपके मान लीजिए आपके सामने कुछ ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो डिफरेंट प्रकार का हो तो हम इस प्रकार से कर सकते हैं। तो सैंतीसवां क्वेश्चन भी काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है जिसके अंदर डायरेक्टली इसने सॉल्यूशन को पूछा है, मतलब आपको इसको इनको सरल करना है और सरल करते ही हमारे पास जो आंसर है इसको हमें बताना है। तो इसको किस प्रकार से सरल कर सकते हैं कि हमें क्या दे रखा है, सैंतीसवां क्वेश्चन है हमारे पास, हमें दे रखा है कि सात बटे तीन इंटू में दो बटे तीन भाग में है हमारे पास तीन बटे पाँच और नीचे एक जो है वो मिश्र भिन्न के रूप में है। इसको करना है हमें हल। तो सबसे पहले एक भाग को चिन्ह को बदलेंगे, यानी कि अगर हमें निकलना हो ए भाग बटे सी और डी का भाग, अगर इस चिन्ह को गुणा के अंदर बदलेंगे तो इस स्टेप को पूरा बदल देंगे। कहने का अर्थ है कि ए बटे बी इंटू डी बटे सी के रूप में लिख देंगे। ठीक है, अगर भाग के चिन्ह को गुणा के चिन्ह के अंदर बदलना हो तो इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं। तो सबसे पहले यही काम करेंगे कि भाग के चिन्ह को हम गुणा के अंदर बदलेंगे। तो देखिए कि सात बटे तीन है हमारे पास, दो बटे तीन है, जब इसको बदलेंगे तो ये हो जाएगा पाँच बटे तीन, नीचे कितना है दो, प्लस इसको बदलेंगे तो ये हो गया पाँच बटे तीन। ठीक है, यानी कि तीन तीन इंटू एक प्लस दो यानी कि पाँच बटे तीन हो गया हमारे पास इतना काम। तो अब आप देखिए क्या कर रहे हैं आप, इन तीनों का मल्टीप्लाई किया कितना आया, यानी कि इन तीनों का मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया सत्तर, बटे में हमारे पास है नौ तीन सत्ताईस, बड़े बटे में हमारे पास इसका लघुत्तम लेंगे तीन, यानी कि ग्यारह बटे तीन, ग्यारह बटे तीन आ चुका है। अब इस जब भिन्न को रखेंगे हम हल करेंगे तो यही चीज़ बन गई है कि सत्तर बटे सत्ताईस भाग आपको देना है ग्यारह बटे तीन का। तो यही हमारे पास स्टेप फिर से बन चुकी है। तो इस स्टेप को हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं कि सत्तर बटे सत्ताईस इंटू में हमारे पास हो गया तीन बटे ग्यारह, तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास सत्तर बटे निन्यानवे। क्यों? क्योंकि तीन से ये कटेगा नौ पे, नौ इंटू ग्यारह, सत्तर बटे निन्यानवे कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी जो है हमारे पास सत्तर बटे निन्यानवे बता रहा है। तो सैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर, आंसर हमारे पास हो गया सत्तर बटे निन्यानवे। तो एक बार फिर से यही क्वेश्चन आ गया, इस प्रकार का क्वेश्चन हमने पहले भी किया था, यानी कि नब्बे दशमलव जीरो छः पचहत्तर के अंदर हमें पंद्रह का भाग देना और भागफल बताना है। तो हमने वही चीज़ की थी कि पहले हम दशमलव हटा के भी देख सकते हैं या उतनी संख्याओं के बाद इसको दशमलव फिर से लगाएंगे। कहने का अर्थ है कि नब्बे दशमलव जीरो छः पचहत्तर के अंदर हम देंगे भाग पंद्रह का, यानी कि नौ पचहत्तर के अंदर हम भाग देंगे पंद्रह का, और इंटू में हमारे पास बटे में कितना है, यानी कि दस हज़ार, एक दो तीन चार, दस हज़ार। कहने का अर्थ है कि हम भाग देंगे पहले जीरो जीरो छः सौ पचहत्तर के अंदर पंद्रह का, और जो भागफल आएगा वहाँ पे रखेंगे, फिर इसको दस हज़ार से फिर से हम भाग देंगे। यानी कि सबसे पहले हम इसको अंदर भाग देने वाले हैं, तो कौन सी संख्या पे जाएगा, तो सबसे पहले यह जाएगा छः के ऊपर, छः छः नब्बे। अब आप देखिए यहाँ पे बच गया शून्य, तो शून्य को उठा के यहाँ पे रख देंगे, देखिए शून्य को यहाँ पे रखा तो यहाँ से हमने एक स्टेप लिया छः, छः के अंदर पंद्रह का भाग नहीं जाता, यहाँ पे लगाया शून्य, नहीं नहीं शून्य लगाया, शून्य के अंदर भाग नहीं जाएगा, छः के लिए हमने यहाँ पे छः लिया। अब अगर अगली संख्या को लेंगे, यानी कि पहले शून्य आ चुका था, शून्य के अंदर पाँच का भाग पंद्रह का भाग नहीं जाता है, इसके लिए हमने एक शून्य लगा और छः को लिया है। अब छः के अंदर भी भाग नहीं जाता है, यानी कि सात को लाएंगे तो पहले यहाँ पे लगाएंगे जीरो, फिर हमने लिया है सात को। अब ये जा रहा है कितने पे, पंद्रह चौक साठ, यहाँ पे बचा सात, यहाँ से आ गया पाँच और ये हो गया पाँच पे गया पिचहत्तर। ठीक है, ये भाग पूरा पूरा जा चुका है। यानी कि अब देखिए इसमें इसका भाग दे चुके हैं, इसका मतलब है कि हमारे पास आ चुका है साठ हज़ार पैंतालीस और बटे में हमारे पास है कितना, दस हज़ार। यहाँ से अगर इसका भाग देंगे तो ये दशमलव लग गया छः दशमलव जीरो जीरो पैंतालीस और ये हमारे पास हो गया इसका आंसर। आप चाहें तो इस प्रकार से कर सकते हैं, आप चाहें तो भाग देने के बाद यानी कि एक दो तीन चार संख्याओं के बाद दशमलव है तो एक दो तीन चार संख्याओं के बाद ही दशमलव लगा सकते हैं। तो ये ऑप्शन किसके अंदर मैच कर रहा है, ऑप्शन ए के अंदर मैच कर रहा है, इसका मतलब है कि हमारे पास ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, तो इस प्रकार से भी आप इसको हल कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा सरल सा क्वेश्चन है, इसको ऑप्शन देखते ही हमें पता चलता है, वो भी हम याद करेंगे किस प्रकार से। यानी कि सबसे पहले 24 घंटे दे रखे हैं, अगर हमें इसको मिनट के अंदर बदलना हो तो हम करेंगे 24 इंटू साठ से करेंगे और ये बदल गया मिनट के अंदर। लेकिन प्रश्न में पूछा है कितनी सेकंड्स होती है, इसके लिए हम करेंगे 24 इंटू साठ इंटू साठ, यानी कि 24 इंटू छत्तीस सौ, और ये कितने के अंदर हो गया, सेकंड के अंदर। अब जब हम ऑप्शंस के तरफ देखेंगे ना तो देखने ही पता चल गया कि उसका ऑप्शन कितना होगा, ऑप्शन नंबर डी। क्यों? क्योंकि तीस नहीं हो सकता, साठ नहीं हो सकता, और छत्तीस सौ जो है वो यहाँ पे आ ही चुकी है, यानी कि एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड्स आ चुकी हैं हमारे पास। लेकिन हमें चौबीस घंटों में निकालनी है, तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगी हमारे पास इस प्रकार से, यानी कि छियासी हज़ार चार सौ सेकेंड्स सेकेंड आ चुकी है हमारे पास। ठीक है, यानी कि ये भी काफ़ी आसान सा क्वेश्चन था, उसके अंदर ज़्यादा कुछ करना नहीं था, डायरेक्टली हमें कुछ आंसर पुटअप कर देना था। ऑप्शन से भी पता चलता है कि इतना आ सकता है, यानी कि एक घंटा में छत्तीस सौ सेकेंड्स होते हैं, तो इसको चौबीस से गुणा करेंगे तो चौबीस से चौबीस घंटे के अंदर आ जाएगा। तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन था।
तो अब आप देखिए चालीसवां क्वेश्चन क्या कहता है कि रूट के अंदर संख्याएं हैं और ऊपर से उसमें लगा दिया है उसने भाग, यानी कि दस एक हज़ार उन्यासी भाग एक सौ इक्कीस। कहने का अर्थ है कि इसको इस रूप में हम लिख सकते हैं एक वन एट नाइन बटे एक सौ इक्कीस। तो एक चीज़ तो ये है कि हम क्या करेंगे, इसके अंदर भाग दे के देख लें डायरेक्टली 121 का, ठीक है, 121 का हम डायरेक्टली इसके अंदर भाग दे दें। तो दूसरा स्टेप क्या है कि दूसरा स्टेप है कि इसको गुणनखंडों के रूप में तोड़ के भी हम इसको लिख सकते हैं। तो डायरेक्टली जब हम इसको भाग देंगे तो कितने पे जाएगा, यानी कि 10 पे अगर भाग देंगे तो 2110 होता है, इसमें से अगर 2101 घटा लेंगे तो क्या बचेगा, नौ आठ जीरो एक, यानी कि एक सौ इक्कीस इंटू नौ करने पर, यानी कि इस एक सौ इक्कीस इंटू नौ बटे एक सौ इक्कीस, यानी कि यहाँ से आ गया ती सॉरी तीन इंटू तीन, क्योंकि एक सौ इक्कीस से एक सौ इक्कीस कैंसिल हो गया, इसका आंसर आ गया हमारे पास तीन। बिल्कुल आसानी से आ चुका है ये आंसर। आप चाहें तो इसके गुणनखंड भी कर सकते हैं कि दस उन्यासी के लिए हम रूट को निकालेंगे, एक सौ इक्कीस का रूट होता है हमारे पास ग्यारह, इसके रूट को निकालने के लिए हमने बना दिए इसके दो जोड़े, दो जोड़े जैसे ही हमने बनाए हमें पता चल गया कि तीन पे जाएगा, तीन का मतलब हो गया तीन यानी कि नौ, और यहाँ पे कितना बच गया तीन, एक आठ और नौ। इसको जब हम प्लस किया तो ये आ गया छः, और अगर फिर से तीन को दिया यानी कि ये हो चुका है वन एट नाइन और ये हमारे पास हो गया तैंतीस, यानी कि इसको जब रूट से बाहर निकालेंगे तो तैंतीस बटे ग्यारह आएगा और भाग देने पर हमारे पास आएगा आंसर नंबर तीन। ये हो गया ए नंबर आंसर। बस आपको ध्यान देना है कि तैंतीस आ रहा है, तीन आ रहा है, कितना आ रहा है, बस आसानी के साथ क्वेश्चनों को कर लिया है हल। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के अंदर जिसके अंदर हम इसके बचे हुए पार्टों को हल करेंगे, यानी कि केवल दस क्वेश्चन और बचे हैं जिसको हम हल करते ही हमारे पास मैथ का जो सॉल्यूशन है दो हज़ार बीस के कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर जिसके अंदर हम और क्वेश्चनों की बात करेंगे।